हेलो गाइस, तो आप सभी कैसे हैं? आज हम पढ़ेंगे रोलिंग एंड स्लाइडिंग। रोलिंग पहले तो समझ लेते हैं कि रोलिंग और स्लाइडिंग होता क्या है। तो रोलिंग होता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी चीज गोल गोल घूम के यहाँ से वहां चली जाए। जैसे इस पिक्चर में हमने हमें दिखा रखा है कि ये जो बॉल है, इस बच्चे ने यहाँ से फेंकी, मतलब यहाँ से थोड़ी सी हिट की, तो वो गोल गोल घूम के यहाँ आएगी। ओके, तो इसे हम बोलेंगे रोलिंग, मतलब रोल करके, ठीक है। घूमना, घूम के आना मतलब रोल करके आना, घूमने को रोल भी बोलते हैं। ओके, तो ये रोलिंग है, ये जो बॉल है ये रोलिंग कर रही है। ओके, और अगर मैं इस पेंसिल को देखूं तो ये पेंसिल भी देखो, अगर हम इसे यहाँ से यहाँ तक पहुँचाएंगे ऐसे थोड़ा सा पुश करके, मतलब धक्का देके, तो ये देखते हैं कि ये रोल होती है या स्लाइड होती है। देखिए, तो ये रोल हुई है ना, क्योंकि अभी, क्योंकि क्यों स्लाइडिंग, क्यों स्लाइडिंग कैसे होती है, क्योंकि वो भी देख लेते हैं, फिर आपको ये और भी ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा। ठीक है, तो स्लाइडिंग में क्या होता है कि कोई भी चीज़, कोई भी ऑब्जेक्ट उसी पोजीशन में रह के, मतलब उसी स्टेट में रह के बस प्लेस चेंज कर लेता है। कैसे? क्योंकि देखो, जो ये ल-, इस गर्ल ने, इस लड़की ने जो ये ब्रिक है या बॉक्स है, कुछ भी मान लो इसको आप, इसको इसने यहाँ से धक्का दिया होगा, है ना, यहाँ से दिया होगा, तो ये इस वाली बॉल की तरह ऐसे गोल गोल घूम के तो नहीं आ रहा ना, नहीं आएगा, गोल गोल घूम के नहीं आएगा। इसी जैसे ये जो ये ऐसी पोजीशन है ना इसकी, ऐसे ही रहेगा, बस ये फिसल के स्लाइड करके यहाँ आ जाएगा। ठीक है, तो ये जो बॉक्स है ये स्लाइड करेगा। ओके, तो इसे हम स्लाइडिंग कहेंगे। तो अब पेंसिल का फिर से देख लेते हैं कि ये स्लाइड कर रही थी या रोल कर रही थी। ध्यान से देखना, क्या किया, आपको क्या लगता है, रोल या स्लाइड? वेल, इसने रोल किया है, क्योंकि देखो ये गोल गोल घूम के आई ना, ऐसे गोल गोल पर, और अगर ये ऐसे आती, इसी पोजि-, इसी पोजीशन में बस यहाँ आ जाती, इसी स्टेट में यहाँ आ जाती, इस जगह, तो हम इसे स्लाइडिंग कहते हैं। ओके, तो I hope कि आपको समझ आ गया होगा रोलिंग और स्लाइडिंग में डिफरेंस। तो अब हम यहाँ पे आ जाते हैं।
Tick the object that will roll, कि हमें उस ऑब्जेक्ट को टिक करना है। तो अब इस वाले क्वेश्चन में क्या होगा तो देखते हैं इसको। ये क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं कि बोल क्या रहा है। Tick the object objects that will roll. तो अब क्वेश्चन को ही समझते हैं पहले हम कि क्वेश्चन क्या है, क्या रहा है। टिक करो मतलब कि ये वाल, इसे ये जो साइन होता है ना ऐसे करने कर करके ऐसे इसको टिक बोलते हैं। टिक द ऑब्जेक्ट्स, ऑब्जेक्ट्स मतलब चीजों को, दैट विल रोल, उन चीजों को टिक करो, ये वाला साइन टिक करो जो रोल करें। रोल हमने अभी अभी समझा है ना कि जो गोल गोल ऐसे घूम के आए, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं, ये सबसे पहले पेंसिल ही दे रखा है और अभी अभी हमने पेंसिल का एग्जाम्पल समझा था ना, ये ऐसे करके क्या हो रही है, ये रोल हो रही थी, है ना। तो इसमें क्वेश्चन में भी यही कहा है कि उस पर टिक करो जो रोल करे, तो ये तो रोल करती है, है ना, तो हम इस पे टिक करेंगे। ओके, अब जो बॉल है, ये बॉल है, तो ये अब घूम के आएगी, घूम के आएगी या सीधे यहाँ से यहाँ ऐसे आ जाएगी? आपको क्या लगता है? वेल, ये घूम के आएगी। कैसे? क्योंकि देखो ये जो बॉल होती है, अगर आ, आप खेलते होगे बॉल से, तो आप अगर इस बॉल को दूसरी तरफ हिट करोगे या पास करोगे तो बॉल ऐसे तो नहीं आ जाएगी ना, सीधा ऐसे नहीं आएगी ना, वो ऐसे गोल गोल घूम के आएगी, है ना, इसलिए ठीक है। तो ये रो-, ये भी रोल करती है। क्यों, एक बात समझ लो कि जो देखो इसमें कोई भी कॉर्नर नहीं होता ना बॉल में, तो जिस चीज़ में कॉर्नर एकदम नहीं होता वो तो रोल करती ही करती है, ठीक है। जिसमें कोना, कॉर्नर मीन्स कोना, कोना नहीं होता वो बिल्कुल रोल करती ही करती है, तो रोल करती है, तो हम इस पर टिक लगाएंगे। ओके, तो अब ये जो बटर, बटर बॉक्स है, बटर का बॉक्स है, वो रोल करेगा या स्लाइड करेगा, वो भी देख लेते हैं। अब अगर आप बटर, बटर बॉक्स लोगे तो मान लो ये मेरा जो हैंड है वो बटर बॉक्स है, ओके, तो जो मेरा हैंड है ये बटर बॉक्स है, तो ये ऐसे सीधा आएगा या ऐसे गोल गोल घूम के होके आएगा?
जो बटर बॉक्स है उसको अगर आप ऐसे धक्का दोगे तो वो सीधा ही आएगा, ठीक है, वो गोल गोल नहीं घूमेगा, ठीक है, क्योंकि जो इसके कॉर्नर्स है वो उसे घूमने ही नहीं देंगे, है ना, वो घूम नहीं पाएगा तो ये रोल नहीं करेगा। अब ऑनियन का देख लेते हैं, ऑनियन रोल करेगा कि स्लाइड करेगा। जो ऑनियन है वो रोल करेगा। कैसे करेगा? देखो, अगर आप ऑनियन लोगे तो और उसे धक्का ऐसे थोड़ा सा दे दोगे तो वो ऐसे गोल गोल घूम के चला जाएगा, ना कि ऐसे होके सिर्फ ऐसे आ जाएगा, ठीक है, इसलिए ये भी रोल करेगा। हमने देखा था ना कि जो स्लाइड करता है वो अपनी वही पोजीशन रखता है, मतलब कि जो ये बटर बॉक्स है ये अपनी यही पोजीशन रखेगा, पर यहाँ से अगर हम इसे धक्का देंगे किसी ऊँची चीज से या कैसे भी, तो ये यहाँ से यहाँ आ जाएगा। अब ये तो है नहीं कि ये जो बटर लिखा हुआ है ये उधर की साइड चला जाएगा, है ना, तो ये इसलिए नहीं है। Tick the objects that will slide, कि टिक करो उन चीजों को, ऑब्जेक्ट्स मतलब चीजों को जो स्लाइड करें। अब हमने पहले किया था रोल करें, अब हम करेंगे जो स्लाइड करें। तो यहाँ पे एक, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एक क्यूक्यूम्बर है, तो, तो यहाँ पे मेरे पास भी एक क्यूक्यूम्बर है, तो हम देखते हैं कि ये स्लाइड करेगा या रोल करेगा, ठीक है। तो देखो अब हम इसे करते हैं, ये गोल गोल घूम के गया ना, कुकुम्बर घूम घूम के गया ना, तो इसने क्या किया, रोल किया या स्लाइड किया?
ये रोल करेगा।
इसने सही कहा, इसने रोल किया। तो हाँ, लेकिन हमसे तो पूछा है कि जो स्लाइड करे उसको टिक करना है, तो हम अब क्यूकम्बर को तो टिक नहीं कर सकते, तो इसको नहीं करेंगे। अब यहाँ पे एक टमाटो दे रखा है, है ना, तो अब टमाटो क्या करेगा, तो वो भी देख लेते हैं। मेरे पास अब यहाँ पे एक टमाटो भी है, है ना, तो अब देखते हैं टमाटो क्या करेगा, ठीक है।
क्या किया टमाटो ने? रोल किया या स्लाइड किया? घूम घूम के गया ये भी। कुकुम्बर की तरह ये भी घूम घूम के गया है, है ना? तो इसने क्या किया? रोल किया कि स्लाइड किया? क्यूकम्बर जब गोल गोल घूम के गया था तो उसने रोल किया था ना? तो अब जब घूम घूम के जाएगा तब तो रोल ही करेगा। तो ये भी नहीं है क्योंकि हमसे क्या किया है, जो स्लाइड करेगा, है ना? तो अब अगली बारी किसकी है? अगली बारी सूटकेस की है, इसकी है, इसको सूटकेस, सूटकेस कहते हैं, ठीक है। तो अब ये सूटकेस अगर हम यहाँ पे से ऐसे उसको धक्का देंगे, पुश करेंगे, तो वो घूम घूम के जाएगा या फिर सीधा ऐसे चला जाएगा? आपको क्या लगता है? वेल, वो ऐसे फिसल के यहाँ आ जाएगा, है ना? गोल गोल तो नहीं जाएगा ना, ये ऐसे गोल गोल होके तो नहीं जाएगा। तो ये जो गोल गोल होता है वो तो रोल करता है, और जो ऐसे जाता है वो स्लाइड करता है, तो ये स्लाइड करेगा। तो हमसे क्वेश्चन में भी यही पूछ रखा है कि जो स्लाइड करे उस पर टिक करना है। तो ये स्लाइड करेगा तो इसके ऊपर हम टिक कर देते हैं। तो ब्रीफ केस, मतलब इसको ब्रीफ केस भी कहते हैं, सूटकेस और ब्रीफ केस दोनों कह सकते हैं इसको। तो ये इस पे टिक किया हमने क्योंकि ये स्लाइड होता है। और अब ये जो बैटरी है, तो देखते हैं ये बैटरी रोल करती है या स्लाइड करती है। अब यहाँ पे मेरे पास एक बैटरी भी है, तो अब देख लेते हैं कि ये स्लाइड करती है या रोल करती है, ठीक है। तो आर you ready? इसने तो बहुत अच्छे से घूमा, तो घूमा तो इसने रोल किया, तो हमसे तो स्लाइड वाला पूछा हुआ था तो इसने भी स्लाइड नहीं किया, इसने रोल किया, इसलिए हमारा हमने सिर्फ एक ही पे टिक लगाया इस पे, ठीक है। सो, अब स्टोरी टाइम है। अब ये स्टोरी हम पढ़ेंगे, इसके बाद ही है। तो अब स्टोरी हम पढ़ेंगे वाइस ग्रैंड मदर, मतलब कि वाइस ग्रैंड मदर। तो वाइस मतलब बुद्धिमान, ग्रैंड मदर मतलब दादी, तो बुद्धिमान दादी। तो बुद्धिमान दादी, दादी को क्यों कहा गया है, तो वो अब हम इस स्टोरी से पता लगाएँगे। तो हम पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं। Once there was a lamb going to see his grandmother. तो ए, कह रहे कि एक बार एक लैम्प था, मतलब कि लैम्प किसे कहते हैं, शीप के बच्चे को लैम्प कहते हैं, ओके। तो एक बार एक लैम्प था, वो अपनी ग्रैंड मदर को देखने के लिए जा रहा था।
तो उसके बाद क्या होता है हम देखते हैं। तो on the way through the jungle he met a wolf. तो जब वो वे पे था, मतलब अपने रास्ते में था जंगल में, तो वो एक वुल्फ से मिलता है, मतलब एक भेड़िए से मिलता है। तो I am going to eat you, जो ये है वुल्फ है, ये शीप के बच्चे को यानी लैम्प को कहता है कि मैं तुम्हें खाने वाला हूँ। तो अब ये लैम्प क्या कहेगा हम देखते हैं। Please let me go, I am going to meet my grandmother, you can meet me, eat me when I return. तो एक एक लाइन का मीनिंग समझते हैं। प्लीज let me गो मतलब कि प्लीज, प्लीज मतलब कृपया करके मुझे जाने दो। I am going to meet my grandmother, मैं अपनी ग्रैंड मदर से मिलने जा रहा हूँ। You can eat me when I return, तुम, तुम मुझे खा सकते हो जब मैं वापस आऊं। रिटर्न मतलब वापस आऊं, ठीक है। तो अब वुल्फ क्या कहेगा देखते हैं। ओके you may गो। तो अब क्या कह रहे हैं वुल्फ, क्या कहते हैं, ओके ठीक है तुम जा सकते हो। You may गो, तुम जा सकते हो। When he was about to return, he told the grandmother about the wolf. जब जो लैम्प था, जब वो अबाउट टू रिटर्न मतलब जब वापस आने वाला था, मतलब अबाउट टू रिटर्न मतलब वापस आने वाला था अपनी ग्रैंड मदर से मिलके, तो वो अपनी ग्रैंड मदर को उस वुल्फ के बारे में बताता है। The grandmother gave him an idea. फिर जो बताने के बाद फिर जो ग्रैंड मदर होती है वो, अ, वो लैम्प को एक आइडिया देती है। Gave an him an idea, grandmother उसको एक आइडिया देती है। Go and hide yourself in a, in a dholak, कि जाओ और ये जो ये होता है, ये है, ये ढोलक है, इस ढोलक में जाके अपने आप को छुपा लो। तो he did so, उसने ऐसा किया। तो अब देखते हैं क्या होता है। The grandmother rolled the dholak on the road. फिर जैसे जो लैम्प था वो ढोलक के अंदर घुस गया है ना, फिर ग्रैंड मदर ने क्या किया, उस ढोलक को रोल, हमने अभी अभी पढ़ा था ना रोल मतलब घूम घूम के जाना है ना, तो the grandmother rolled the dholak on the road, मतलब कि जो ग्रैंड मदर है उन्होंने जो ढोलक है उसको रोड पे रोल किया है ना।
The dholak started rolling down. फिर जो ढोलक है उसने उसने भी घूमना, घूम के नीचे जाना स्टार्ट कर दिया। रोलिंग मतलब घूम के जाना, घूम के जाना है ना। The lamb saw the wolf waiting for him. जो लैम्प था वो ढोलक के अंदर ही था ना, तो उसने उसने भी देखा कि जो वुल्फ है वो उसका वेट कर रहा है। तो अब ये वुल्फ है, ये अब क्या पूछता है देखते हैं, क्या कहता है। Did you see a lamb lamb coming this way? कि फिर ये जो वुल्फ है ना, इस ढोलक से पूछता है कि क्या तुमने एक लैम्प को देखा है इसी रास्ते से आते हुए, है ना। तो फिर ये जवाब देता है नो, नहीं, क्योंकि अगर वो बोल देगा कि मैं ही हूं तो फिर वुल्फ उसको खा जाएगा ना, तो इसलिए उसने कहा नहीं। The wolf grew suspicious and started running behind the dholak. फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर जो वुल्फ है उसको सस्पिशियस मतलब कि जो वुल्फ है उसको संदेह होने लग गया, मतलब शक होने लग गया। जो वुल्फ है उसको शक होने लग गया और फिर ढोलक के पीछे पीछे भागा। Before the wolf could catch him, the lamb reached home and was thankful to his grandmother. जब तक वुल्फ लैम्प को पकड़ता तब तक जो लैम्प था वो घर पहुंच चुका था और अपनी ग्रैंड माँ का शुक्रिया अदा कर रहा था, क्योंकि उनकी उसकी ग्रैंड मदर नहीं बताती उसको ये चीज़ की वो ढोलक में घुसकर रोल करके पहुंच जाता है तो वुल्फ तो उसको कब का खा चुका होता है ना। तो वो थैंकफुल था अपनी ग्रैंड मदर के लिए। बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी थी, है ना। हमने ये भी पढ़ा कि रोल और रोलिंग और स्लाइडिंग क्या होता है, और रोलिंग पर हमने एक स्टोरी भी पढ़ी, क्योंकि ढोलक जो था वो रोल करके ही आया था ना ऊपर से। हमने पढ़ा था कि जो ग्रैंड मदर थी उन्हों, उन्होंने रोल किया था ना ढोलक को रोड पे, तो हमने रोलिंग की एक स्टोरी भी पढ़ी। तो आज के लिए इतना ही, thank you.